नमस्कार, आप LiveCities देख रहे हैं। मैं हूं गरिमा भारती और मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर मौजूद है। Bihar Ki Baat के इस एपिसोड में हम एक खास मुद्दे पर चर्चा करने जा रहे हैं। अभी बवाल मचा हुआ है जहरीली शराब को लेकर। हम लगातार खबरें दिखा रहे हैं अपने व्यूअर्स को और बहुत बुरी बात है कि Gopalganj और बेतिया में इस हफ्ते के भीतर जो है 33 लोगों की मौत हो गई और कारण जहरीली शराब, और जहरीली शराब वो भी ऐसी जगह पर जहां पर पूर्ण तरह से शराबबंदी है। जब बिहार में शराबबंदी की बात कही जाती है तो जहरीली शराब का मुद्दा आता कहां से है? ये कैसी बात हो गई आप?
देखिए गरिमा जी, आपने बात की शराबबंदी और जहरीली शराब। तो देखिए, शराबबंदी तो कहने को बिहार में है, लेकिन पहले जहरीली शराब पर ही बात कर लेते हैं जो लगातार मौत हो रही है Gopalganj और बेतिया में। बेहद ही चिंता की बात है। लेकिन यह भी सही है कि शराबबंदी लागू होने के बाद ही जहरीली शराब के कारण मौत हुई है बिहार में, ऐसी बात भी नहीं है। 5 अप्रैल 2016 को शराबबंदी, पूर्ण शराबबंदी की घोषणा हुई थी बिहार में, लेकिन इसके पहले भी जब शराब दुकानों में मिलती थी, ठेके पर मिलती थी, तब भी जहरीली शराब से मौत होती रही है। लेकिन सवाल सही है आपका कि जब शराबबंदी है तो ये जहरीली शराब कहां से आ गई। देखिए, कहने को शराबबंदी है, लेकिन सच ये है, और नीतीश कुमार जी को भी इस सच को कबूल करना चाहिए कि शराब अब हर जगह उपलब्ध है।
बिल्कुल।
पहले शराब लेने के लिए आपको दुकानों तक जाना पड़ता था, ठेके तक जाना पड़ता था, लेकिन अब शराब आपके दरवाजे तक पहुंचती है। मतलब और जी और अधिक सॉलिड नेटवर्क बन चुका है।
होम डिलीवरी।
तो ये कहना कि शराबबंदी है और लोग शराब नहीं पी रहे हैं, यह बिल्कुल बेमानी है और सच को झुठलाना है। देखिए, शराब वे लोग ही नहीं पी रहे हैं जो शराबबंदी की घोषणा के बाद स्वेच्छा से शराब छोड़ दिए, या फिर जिन्हें इस बात का डर है कि कहीं यदि हम शराब पीते पकड़ लिए जाएंगे, क्योंकि देखिए 100 गरीब या दूसरे किस्म के लोग पीते हुए मिल जाएं तो खबर नहीं बनती है, लेकिन एक बड़ा आदमी, आपको मालूम होगा कि जब पनाश होटल में रेड हुई थी और गुजरात के कुछ लोग शराब पी रहे थे तो किस तरीके से बाबेला मचा था कि शराब पार्टी चल रही है।
हम्म।
तो जिन्हें इस बात से गुरेज है कि हम शराब पीते पकड़ न लिए जाएं, लेकिन हालांकि ये अब बंदिशें भी कम हो रही है क्योंकि शराब हर जगह उपलब्ध हो गई है और नेक्सस बहुत ही ज्यादा सॉलिड हो गया है। तो और वैसे लोग शराब नहीं पी रहे हैं जिनकी जेब अलाउड नहीं करती है, क्योंकि शराबबंदी के बाद शराब की कीमतें, देखिए शराब असली नकली दोनों उपलब्ध है। आप यह भी कह सकते हैं कि जहरीली शराब, देखिए जहरीली शराब शराब एक अलग, अलग किस्म की शराब है, उस पर भी हम आएंगे, लेकिन असली नकली, देखिए जब शराबबंदी शुरू हुई थी, बिहार में लागू किया गया था और बहुत तेज ऑपरेशन चल रहा था, तो मुझे किसी इसी सिंडिकेट के लोगों ने बताया था कि बिहार में फिर इतनी शराब आ कहां से रही है। देखिए शराब जो कंपनियां बनाती है उस पर बैच नंबर होता है, उसमें स्टेट का यूजेज होता है कि उसका कहां सेल होगा। तो कहा यह गया कि देखिए अब शराब कंपनियां बिहार के लिए घटिया शराब, क्योंकि तरीके दूसरे हैं बेचने के, वह बना दे रही है, मतलब एक्स्ट्रा प्रोडक्शन कर दे रही है। तो शराब जिन्हें नहीं पीना है या जिनकी जेब अलाउड नहीं कर रही है, लेकिन गरीब बेचारे जो आदत के शिकार हैं वो जेब काट कर भी शराब पी रहे हैं, उन्हें पुलिस से कम डर लगता है। हाँ, शराबबंदी का फायदा क्या हुआ? शराबबंदी का फायदा यह हुआ कि सड़क पर हुड़दंग बंद हो गया।
हम्म।
शराबबंदी का फायदा यह हुआ कि महिलाओं का उत्पीड़न कम हो गया। मतलब महिलाएं जानती हैं कि यदि हमारा जो दुल्हा है यदि शराब पीकर उत्पात मचाएगा तो मेरी पत्नी जो है या हम जो हैं वो पुलिस में शिकायत कर सकते हैं। तो ये उत्पीड़न कम हुआ, तो ये ये फायदा मिला। लेकिन नुकसान क्या हुआ? आपका जो आपके राज्य की आमदनी थी, रेवेन्यू था, वो कम हुआ। आप देखेंगे कि बिहार में अब कोई बड़े कन्वेंशन नहीं होते हैं, बड़ी शादियां नहीं होती हैं, डेस्टिनेशन मैरिजेस बढ़ गए। आप झारखंड देख लीजिए, झारखंड में कोडरमा जाकर देख लीजिए, जो भी सीमा के इलाके हैं, बंगाल के जो सीमा है उनके इलाके जाकर देख लीजिए, उनकी तरक्की हो गई। तो शराब अब घर घर पहुंच गई है। यह कहना बिल्कुल बेमानी है कि शराब नहीं मिल रही है। हाँ, शराब आपको चाहिए, शराब आपके दरवाजे तक पहुंचेगी। और शराब सिंडिकेट जो सप्लाई करने का सिंडिकेट है, उसका नेटवर्क इतना सॉलिड है कि यदि किसी मोहल्ले में गली आइडेंटिफाइड है, मतलब गली नंबर एक, street number one, street number two, street number three, तो स्ट्रीट नंबर वन का वेंडर कौन है, स्ट्रीट नंबर टू का वेंडर कौन है, स्ट्रीट नंबर थ्री का वेंडर कौन है, यह भी आइडेंटिफाइड है गिरोह का, ताकि आपस में मारकाट न मचे। तो जहरीली शराब, जहरीली शराब से पहले भी मौत होती रही है। और ये दुखद बात है कि देखिए अभी जो इंडिपेंडेंट जो फिगर्स हैं कि 18 मौतें हुई हैं Gopalganj में और 15 मौतें हुई हैं बेतिया में। कई लोगों की आंखों की रोशनी चली गई है और जो मरने वाले जो मैक्सिमम लोग हैं वो गरीब दलित हैं। और देखिए अब क्या शराबबंदी के कारण एक और परेशानी हुई कि आपने चोरी चुपके शराब पी ली,
हम्म।
जहरीली शराब की चपेट में भी आ गए, लेकिन आपका कोई अस्पताल इलाज करने को तैयार नहीं होता है।
ठीक है ना। अब देखिए Gopalganj में अनाउंसमेंट हो रहा है, जब इतनी बड़ी वारदात हो गई कि यदि किसी ने शराब पी ली है तो जाकर अस्पताल में इलाज कराइए, लेकिन अस्पताल और डॉक्टर के पास जाने की हिम्मत नहीं करता, अस्पताल वाला भी इलाज करने को तैयार नहीं होता है। तो शराब मिल भी रही है और शराब पीकर बीमार हुए या शराब पीकर मरने की स्थिति में आ गए तो आपका इलाज करने को भी कोई तैयार नहीं है। परिवार वाला भी जानता है कि यदि हम शराब पिए हुए अवस्था में अस्पताल पहुंचे तो वहां अस्पताल में इलाज नहीं मिलेगा, अलग से पुलिस गिरफ्तार कर लेगी। तो ये एक अलग परेशानी है और जो सामाजिक परेशानी है। देखिए अब दीपावली जो खराब हुई Gopalganj और बेतिया में, देखिए कैसे कैसे गरीब गरीब लोग।
जी।
अब Gopalganj के मोहम्मदपुर में अनिता कुमारी की मैं पीड़ा को पढ़ रहा था, देख रहा था अभी। चार माह बाद उसकी शादी थी, चार महीने के बाद। उसके पिता सूरज राम जिनकी मौत हुई है, वे मजदूरी करते थे और पूरे परिवार का भरण पोषण का जिम्मा, चार बच्चे, तीन बच्चे, बेटे का नाम अमरिंदर और छट्टू, बेटी अनिता। तो अनिता की शादी चार माह बाद तय थी। अकेले कमाने वाले बाप सूरज राम वे चल बसे। हम्म? अब शादी कैसे होगी अनिता की? हम्म? अब सब कुछ अनिता की माँ राजमती देवी पर, जो कुछ भी काम नहीं करती थी, उन पर हो गया है। अब देखिए, आप जहरीली शराब पीकर मरिएगा तो आपको कोई मुआवजा भी नहीं मिलेगा, यह भी समझ लीजिए।
हम्म।
मैं मोहम्मदपुर की दूसरी कहानी भी देख रहा हूं। चालीस वर्षीय मुकेश राम की मौत हुई है। वो राजमिस्त्री थे और ग्यारह लोग, परिवार के ग्यारह लोगों उन पर डिपेंडेंट थे। तो इनमें चार बेटियां, मंजू, प्रीति, सीता, गीता। अब मुकेश राम की मौत हो गई और पुलिस वालों ने इनके घर को भी सील कर दिया, मतलब परिवार के सारे सदस्य अब सड़क पर आ गए। आरोप यह है कि इनके घर में शराब थी, तो जो शराब का कानून है, जो शराबबंदी का कानून है, उसमें घर भी सील कर दिया गया, मौत अलग हुई और अब बेघर भी हो गए। तो ये सारी समस्याएं, और यदि आपको याद होगा जब Gopalganj और सिवान की हम बात करते हैं, देखिए ध्यान रखिए, Gopalganj से ही बिहार के एक्साइज मिनिस्टर सुनील कुमार आते हैं, भोरे से जीते हुए विधायक हैं।
जी।
तो जब हम, हाँ, जब हम Gopalganj और सिवान की बात कर रहे थे, बेतिया की भी बात की जानी चाहिए। बेतिया की भी जो सीमाएं हैं वो दूसरे प्रदेशों से या फिर पास में नेपाल भी है। तो मैंने खबरों के पीछे में एक कहानी सुनाई थी सिवान और Gopalganj की, कि देखिए सिंडिकेट जो है वो गांव-गांव में जो बेरोजगार नौजवान है उनका एक संगठित गिरोह तैयार कर रहा है। मुफ्त में उन्हें माइक बाइक दे रहा है, मोटरसाइकिल दे रहा है, और इस मोटरसाइकिल के माध्यम से जो शराब डिलीवर करने वाली गाड़ियां हैं उनके आगे पीछे स्कॉट किया जाता है ताकि कहीं आगे कोई पचरा ना हो, कोई मतलब मुश्किल में ना फंसे। तो इस तरीके से गिरोह जो है ऑर्गेनाइज हो रहा है। तो ये बहुत चिंता करने की बात है और यह बात बिल्कुल ही बेमानी है कि शराब नहीं मिल रही है। देखिए, शराब मिल रही है और जब कभी, चूंकि मैं आप क्राइम की रिपोर्टिंग में अधिक ताल्लुकात रखता हूं, दुनिया की कहानी है, आपको विश्वास न हो मुंबई के अंडरवर्ल्ड को पढ़ लीजिए कि शराबबंदी के बाद जब कभी शराबबंदी को खत्म किया गया है तो इतना बड़ा आपराधिक गिरोह तैयार होता है, क्योंकि जब शराबबंदी खत्म होगी तो शराब की दुकानें खुल जाएंगी, आपको महंगी शराब लेने की जरूरत नहीं होगी।
जी। हम्म।
तो जो इस काम में लगे लोग थे, जिनके पास शॉर्ट मनी, मतलब तुरंत का तुरंत पैसा, इतना पैसा है इसमें लिक्विड मनी का। देखिए, जब आप चुप चोरी से खरीदते हैं, चुपके से खरीदते हैं, तो उधार बहुत कुछ नहीं चलता है।
हम्म।
तो इतना, हाँ, इतना लिक्विड कैश है, जब वो बेरोजगार होते हैं तो उनके पास उस बराबरी में रुपया कमाने का एक ही तरीका दिखाई पड़ता है और एक ही दुनिया दिखाई पड़ती है, वो दुनिया होती है अपराध की। आप मुंबई के पूरे अंडरवर्ल्ड के इतिहास को पढ़ लीजिए, आपको मालूम हो जाएगा। बरदा राजन को पढ़ लीजिए, चाहे जिसको पढ़ना है, हाजी मस्तान को पढ़ लीजिए, जिसको पढ़ना है दाऊद को पढ़ लीजिए, जिसको पढ़ना है आप छोटा राजन को पढ़ लीजिए, आपको मालूम होगा पीछे में जो ये शराब का सिंडिकेट जो है। तो ये समस्या बहुत बड़ी समस्या होने वाली है और यह सच है। देखिए, आज भी सरकार उपलब्धि गिना रही थी कि हमने इतनी कार्रवाई की। मैं बार बार इस बात पर कहता हूं, Gopalganj की ही बात करता हूं, Gopalganj के ही कई केसेस में हरियाणा और पंजाब से जो सप्लायर्स थे, जो करोड़पति और अरबपति थे, जिनके बारे में कहा गया कि कितने कितने करोड़ रुपए के महीने की सप्लाई कर रहे थे, लेकिन गिरफ्तारियां जरूर हुई। देखिए, ये सामाजिक अपराध, भारतीय दंड विधान की धारा के तहत संज्ञेय अपराध, लेकिन आर्थिक अपराध भी है। लेकिन जितने लोग गिरफ्तार कर लाए गए, मैं यह सवाल बार बार पूछता हूं और सरकार से आज भी पूछता हूं कि यदि उनका धंधा बिहार में इतना बड़ा चल रहा था, चल ही रहा था, यह भी सही है, तो उनके अकाउंट से उनका जो नेटवर्क था उससे कितने की जब्ती हुई?
आपने क्यों नहीं खोला कि उनका, उनको पैसा बिहार से कैसे ट्रांसफर होता था और ट्रांसफर करने का तरीका क्या क्या था, कौन कौन लोग इसमें शामिल थे बिहार वाले, क्योंकि वो फ्री में सप्लाई तो दे नहीं रहे थे। हा? यदि वो बिहार में करोड़ों अरबों रुपए की डिलीवरी दे रहे थे और ये पैसा बैंक अकाउंट्स में नहीं जा रहा होगा, ये पैसा हवाला के माध्यम से जा रहा होगा, तो आपने रिकवरी क्या करी? तो गिरफ्तारी आप कर लेंगे, रिकवरी कुछ नहीं होगी, केस कमजोर होगा, बेल मिलेगा और बाद में वह सजा का भी हकदार नहीं होगा। और Gopalganj, Gopalganj देखिए 5 अप्रैल 2016 को शराबबंदी लागू हुई, तो जहरीली शराब से जो सबसे पहली मौत हुई थी, जो सामूहिक मौत हुई थी, 15-16 अगस्त 2016 की रात ही खजूरबानी में, मतलब शराबबंदी की घोषणा के कुछ ही महीने बाद 19 लोगों की मौत हो गई थी Gopalganj में। ठीक है, यह मौत आप समझ सकते हैं कि मौत कितनी डरावनी होती है। इसमें फैसला भी आया 5 मार्च 2021 को चार लो, नौ लोगों को फांसी की सजा दी गई, चार लोगों को उम्र कैद की सजा दी गई। तो अब सरकार को यह समझना है कि हाँ, हमने शराबबंदी लागू की है तो शराबबंदी लागू रहे। शराबबंदी के बहाने माफिया और पुलिस वाले, पुलिस वाले तो इतने माला माल हुए हैं, इतने माला माल हुए हैं, नोटों की छपाई ऐसी की है कि आप कल्पना नहीं कर सकते, कल्पना नहीं कर सकते।
अच्छा, बात हम अगर कर रहे हैं जहरीली शराब से मौत की और बिहार में जब शराब की बात आती है तो जहन में एक और बात होती है कि जब कुछ बड़ा होने वाला रहता है, जैसे कि चुनाव, अभी अभी पंचायत चुनाव चल ही रहा है, ग्यारह चरणों में चुनाव होने वाले हैं, तो उसमें भी कई सारी खबरें निकल कर आ रही है कि यहाँ शराब मिली, वहां शराब मिली, वहां शराब की पार्टी चल रही है, शराब बांटा जा रहा है। तो पंचायत चुनाव और अभी शराब का क्या कनेक्शन चल रहा है और अभी भी क्या जहरीली शराब वाले से इसका कोई कनेक्शन?
देखिए, चुनाव हो, शराबबंदी लागू रहे न रहे और शराब की चर्चा न हो, जिस दिन से पंचायत चुनाव की भूमिका बननी तैयार हुई थी, आप घोषणा की बात छोड़ दीजिए, आपके पास ये खबरें आने लगी ना कि खस्सी कट रही है, आपके पास ये खबर आने लगी ना कि मुर्गा पार्टी हो रही है, तो पंचायत, पूरे पंचायत और पंचायत चुनाव के तो कई चरण हो चुके हैं, तो पूरे पंचायत चुनाव के दौरान शराब की डिमांड बढ़ी हुई थी और बल्क में बढ़ी हुई थी।
हम्म, बिल्कुल।
देखिए, ऐसे क्या होता है कि यदि देखिए सप्लायर के पास तो बल्क में होता है, लेकिन जो कंज्यूमर्स होते हैं वो इंडिविजुअल कंज्यूमर्स होते हैं या दो चार दोस्त और संग वाले कंज्यूमर्स होते हैं। लेकिन जब पंचायत चुनाव का ऐलान हुआ तो जो कैंडिडेट्स थे उनको थोक भाव में चाहिए था, फलवा यहाँ पिला दिया तो फलवा को यहाँ पिलाना था। हाँ तो ये पंचायत चुनाव में डिमांड बढ़ी हुई थी और पंचायत चुनाव में गांव-गांव तक और भी शराब पहुंची, हर तरीके का शराब पहुंची। देखिए, देसी शराब पहुंचा, पाउच पहुंचा, विदेशी के नाम पर जहरीली शराब पहुंचा। तो ये पंचायत चुनाव और इसी कारण आपको लगातार देखिए, जब जब्ती की खबर आती है ना, तो देखिए जब्ती की खबरों में भी बड़ा खेला होता है। मैं ये नहीं कहता कि सौ फीसदी जब्ती ऐसी ही होती है, लेकिन जहां सिंडिकेट चल रहा होता है, ये देखिए शराब के धंधे का यह नियम है कि जिस जिले में आपको माल बेचना हो, यदि आप सौ गाड़ी बेच रहे हैं तो चार गाड़ी पकड़वा भी दीजिए, अपनी ही गाड़ी पकड़वा दीजिए, ड्राइवर और खलासी को तो कुछ होना नहीं है। और पुलिस वालों की वाहवाही भी हो जाएगी कि चार गाड़ी उन्होंने पकड़ी है, लेकिन चार गाड़ी की आड़ में सौ गाड़ी बिक गई, यह किसी को पता नहीं चलता है। तो पंचायत चुनाव में डिमांड बढ़ी हुई थी और जब डिमांड बढ़ी हुई थी तो लोकल प्रोडक्शन भी, देखिए जहरीली शराब का प्रोडक्शन लोकल भी, यह खबरें बार बार कहीं कहीं से आती रहती है कि बिहार में भी शराब बनाई जा रही है, शराब की नकली फैक्ट्री पर छापा, फला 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 फला। और जहरीली शराब क्या होता है, इसको भी समझने की कोशिश कीजिए। ये जो, हाँ, ये जो मौत हुई है, मैक्सिमम लोग जी
बिल्कुल। और, और केवल मौत खबरें हम लगातार बता रहे हैं व्यूअर्स को, आंख की रोशनी चले जा रही है, कोई बहुत गंभीर रूप से बीमार हो गया है, बहुत सारी समस्याएं हैं।
हम्म
आखिर मैकेनिज्म क्या है इस पूरे जहरीली शराब का?
देखिए, जहर जिस चीज में जहर हो जाए वो तो जहर होगी ही होगी।
हम्म। जी।
तो स्पिरिट तो आप जानती हैं ना, जो अस्पतालों में और नर्सिंग होम में यूज होता है।
जी। हम्म।
तो ये जो सर्जिकल स्पिरिट होता है उसमें 95 परसेंट एथेनॉल होता है और 5 परसेंट डीनेचर्ड अल्कोहल होता है। तो इस, लेकिन ये जो है इस्तेमाल इसका क्या होता है, इसका इस्तेमाल जो है इंटेक के रूप में नहीं करना है। ये जो स्पिरिट है इसका इस्तेमाल, जो सर्जिकल स्पिरिट है इसका इस्तेमाल आपको एक्सटर्नल करना है, कहीं घाव है और भी जो भी आपको मेडिकल नेसेसिटी है, हेल्थ की नेसेसिटी है।
जी। हम्म, हम्म।
लेकिन जब ये 95 परसेंट इथेनॉल के साथ इस स्पिरिट में पांच परसेंट डीनेचर्ड अल्कोहल मिला लेते हैं तो ये जहर बन जाता है। तो जो आप Gopalganj में सुन रहे हैं और जो बेतिया में सुन रहे हैं, जिस तरीके की शराब से मौत हुई है, तो उसमें क्या है कि अब धंधे वाले क्या करते हैं कि इसी सर्जिकल स्पिरिट से शराब तैयार करते हैं और बस उसमें कलर मिला देते हैं। कलर मिलाने के बाद उसका रंग इस तरीके से बना दिया जाता है कि जैसे लगता है कि विदेशी शराब है, इंपोर्टेड शराब है। तो वो इस तरीके से तो ये जहर है। जहर जब आप पीते हैं, देखिए जो मर गए वो मर गए, लेकिन जो बच गए उनकी जिंदगी और नरक हो गई, आंख की रोशनी चली गई, हाँ, शरीर के कई हिस्से काम करना बंद कर देंगे, क्योंकि आपने सीधे सीधे जहर पिया है। आप भगवान शंकर तो है नहीं कि गरल पी जाएंगे और बच जाएंगे। तो ये इसका जो मैकेनिज्म है, और भी कई तरीके हैं। देखिए, बातें आती हैं कि फर्टिलाइजर से लोग क्या बोलता है शराब बना दे रहे हैं, ठीक है ना
मतलब जो खेतों में यूज करते हैं फर्टिलाइजर, उसकी बात कर
जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो
मतलब उसमें उसमें तो कहा जाता है कि मतलब बच्चों को दूर रखिए, गलती से हाथ में छू लिए तो नाक के पास मत लाइए, नहीं तो मर जाएगा, मतलब उससे भी शराब बनती है।
उससे भी शराब बना रहे हैं लोग, उससे भी शराब बना रहे। देखिए, जिस जो मौत के सौदागर हैं उनको रहम कहाँ है, उनको रहम का, उनका काम तो सिर्फ, लेकिन यह बात भी सही है कि जहरीली शराब का धंधा शराबबंदी के बाद ही फला फूला या जहरीली शराब से पहली बार मौत हुई है, यह बात भी सही नहीं है। जब शराबबंदी नहीं थी तब भी जहरीली शराब, नीतीश कुमार कहते भी हैं कि देखिए गड़बड़ पीजिएगा तो गड़बड़ हो जाइएगा, तो लेकिन अब गड़बड़ नहीं, गड़बड़ नहीं पीना है, यह तो आदमी की विवेक पर डिपेंड करता है।
हम्म।
लेकिन जब उसके पास उपलब्धता, ये पंचायत चुनाव के कारण डिमांड बहुत अधिक बढ़ा हुआ था और इस कारण ये मौत जो है और भी अधिक भयावह आपको दिखाई पड़ रही है।
तो ये ये जो एथेनॉल से आप अभी आपने बताया कि स्पिरिट और एथेनॉल को मिला के जिस तरह से शराब तैयार होती है, तो ये क्या बहुत सस्ते में अवेलेबल हो जाता है?
जी। हम्म।
क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कैसे कैसे लोगों की मौत हो रही है, कोई राजमिस्त्री है तो कोई मजदूरी करता है, तो मतलब सस्ते दाम में ये अवेलेबल करा देते हैं क्या, ताकि लोग आसानी से इसको खरीद लें, पी लें, और फिर उसके बाद जो खेला हो रहा है तो सब देख रहे हैं।
नहीं, क्या हुआ कि अभी तो पंचायत चुनाव में शराब फ्री बट रहा था, कैंडिडेट बांट रहे, कैंडिडेट बांट रहे थे, हाँ?
अच्छा।
और ऐसे भी जब से शराबबंदी लागू हुई, पचास रुपए का माल दो सौ रुपए में बिक रहा है, हाँ? पांच सौ रुपए की बोतल दो हजार रुपए में बिक रही है, हाँ? उसमें भी आप किससे ले रहे हैं उससे मालूम, उसकी विश्वसनीयता पर निर्भर है कि वो माल आपको सही दे रहा है कि माल आपको नकली दे रहा है, हाँ?
हम्म।
हाँ? तो अब तो आपके पास सब कुछ है और नियंत्रण, आपको नियंत्रण खुद को करना है। लेकिन जब पंचायत चुनाव होंगे और इस तरीके से शराब परोसी जाएगी तो फिर तो मौत होगी ही होगी। और देखिए, जब शराबबंदी लागू किया गया था, अभी क्या हुआ, एक मतलब रस्म बन गया है कि आप थानेदार को और चौकीदार को, आज फिर हमने समझ चौकीदारों का महत्व कितना रह गया आज की तारीख में।
हम्म।
थानेदार और चौकीदार को आपने सस्पेंड कर दिया।
थानेदार और चौकीदार को सस्पेंड करने से क्या ये जो मौत है बंद हो जाएगी? हाँ हाँ ये मौत बंद हो जाएगी जब शराबबंदी।
बिल्कुल। मतलब वही वाली बात है, गाड़ी के ड्राइवर को पकड़ा दो, भेज कौन रहा है उसका कोई ठिकाना नहीं।
हाँ हाँ, जब शराबबंदी लागू हुई थी तो कहा जाता था कि ये फला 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 लोग जिम्मेवार होंगे। देखिए, शराबबंदी से बिहार के पुलिस महकमे ने और एक्साइज महकमे ने 5 अप्रैल 2016 से और आज हम लोग 5 नवंबर 2021 को चर्चा कर रहे हैं, इन 5 वर्षों में कितने सौ नहीं, कितने हजार करोड़ रुपए कमाए होंगे, इसका कोई हिसाब नहीं है, कोई हिसाब नहीं है, समझे ना।
हम्म। जी।
बिहार का नुकसान अलग। देखिए, मैं शराबबंदी के पक्ष में, शराबबंदी लेकिन 100% शराबबंदी, ठीक है ना। देखिए, ये बातें भी आते हैं, हाँ हाँ, ये बा...
तरीका तरीका क्या लगता है? तरीका क्या लगता है, कैसे कैसे संभव?
नहीं संभव तो देखिए बहुत ही मुश्किल है। आप आपको पता है, और ये बात सच है कि स्कूली बच्चे कैरियर हो गए हैं, महिलाएं कैरियर हो गई हैं, महिलाएं बाइक पर, हाँ अभी मुझे शेखपुरा से ही किसी ने कहानी बताया था कि वो शेखपुरा से कहा जाता है, पीछे अपनी बाइक पर एक महिला को बैठा देता है, महिला जो होती है वो बैकपैक रखी होती है।
हम्म। बस तो
अब वो महिला है तो महिला की चेकिंग कौन करेगा, महिला की बैकपैक की चेकिंग कौन करेगा?
हम्म।
और उस बैकपैक में इतनी शराब होती है कि शाम को वापसी आते आते महिला को हजार रुपया प्राप्त हो जाए और जो धंधेबाज है उसे दो हजार रुपया मिल जाए, और इसके अलावा जिसने दिया, जो सप्लायर है, उसकी तो आमदनी अलग ही है, उसकी आमदनी तो अलग ही है।
बॉस।
कहा ना मैंने कि इतना ऑर्गेनाइज सेक्टर हो गया है कि street number one, street number two, street number three में कोई दूसरा नहीं घुसेगा, ताकि आपसी फूट के कारण कोई मुखबिर न हो जाए और धंधा खराब न हो जाए। यह भी तय हो गया है कि इतने से कम में नहीं बेचना है, समझे ना।
हम्म।
हाँ, एमआरपी तय है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस और मिनिमम रिटेल प्राइस वो भी तय है, ठीक है ना। हाँ, और अब तो आसानी से लोग देखिए, अब चेकिंग के नाम पर ट्रेन से कितनी हर ब्रांड मिलता है। अब देखिए, ब्रांड की बात भी छोड़ दीजिए, आपको ब्लैक लेबल चाहिए, ब्लैक लेबल पटना में मिल जाएगा, आपको टीशर्ट चाहिए, टीशर्ट्स मिल जाएगा, आपको जो चाहिए जो मिल जाएगा, बस आपकी जेब जो है अलाउ करे। हाँ, बाकी आपका काम है, और आपको लाने भी नहीं जाना है, आपको पहुंचा कर दिया जाएगा। तो ये
हाँ, मतलब ये भी नहीं ज्यादा आपकी पहुंच होनी चाहिए, अब तो बहुत इजी हो गया है, कोई भी पी सकता
हाँ, आपको आपको जाने की जरूरत ही नहीं है कि कोई आपको दुकान पर देख लेगा कि अच्छा आप शराब खरीद रही थी। अब तो आपको आपके ठिकाने तक पहुंचा दिया जाएगा, तो आप तक पहुंचाने तक रिस्क उसका, आगे आप कहाँ पिएंगे कहाँ नहीं पिएंगे ये जिम्मेदारी आपकी। हाँ, तो ये कहानी है।
तो बहुत ही चिंताजनक बात है सच में, 33 लोगों की मौत हो जाना और अभी भी लोग बीमार पड़ते जा रहे हैं, आंखों की रोशनी जा रही है और आंकड़ा जो है वो बढ़ता ही जा रहा है। सरकार कह रही है कि जांच करेंगे आगे और वही विपक्ष कह रहा है कि आंकड़े छुपाए जा रहे हैं और जो तस्वीरें निकल कर आ रही है, मतलब दिल रोता है वो तस्वीरें देख के, क्योंकि परिवार की क्या गलती होती है, जो महिलाएं रो रही हैं, जो बच्चे अनाथ हो रहे हैं, उनकी शायद कोई गलती नहीं होती है। लेकिन बिहार में जिस तरह का भी सिनेरियो बना हुआ है उससे निपटने की बहुत ज्यादा जरूरत है। केवल शराबबंदी नहीं, संपूर्ण शराबबंदी, जैसा कि आपने कहा कि 100% शराबबंदी के पक्ष में आप हैं और मैं भी हूँ और सबको होना भी चाहिए, तो वो करने की सबसे ज्यादा जरूरत है और इससे सरकार और प्रशासन डील कैसे करती है ये भी देखने वाली बात होगी। Bihar Ki Baat के इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। हमारे चैनल के साथ बने रहे। ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ हमें Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।
धन्यवाद।